आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि कैश हम लोग किसी बैंक में अपने अकाउंट में या किसी और के अकाउंट में कैसे जमा कर सकते हैं। यहाँ एग्जाम्पल के लिए हम SBI का deposit slip आपको भर के दिखाएंगे। सेम इसी प्रकार का हर बैंक का होता है और इससे मिलता जुलता ही डाटा आपको भरना होगा। अगर इस वीडियो को आप अच्छे से देखते हैं तो किसी भी बैंक का deposite slip होगा तो आप उसे आसानी से भर लेंगे और cashdeposit कर पाएंगे। जैसे कि इस स्लिप में आप देख रहे होंगे दो भाग है, एक बाएं तरफ का भाग है और एक यहाँ पे निशान है और इस तरफ एक भाग है। ये दो भाग में बटा है। इस तरफ वाला भाग को भी हम लोग भरेंगे और इस तरफ वाले भाग को भी हम लोग भरेंगे। अब हम इस तरफ से सीखेंगे इसको भरना। यहाँ पे ब्रांच है और यहाँ पे डेट। सबसे पहले हम लोग ब्रांच भरेंगे, यहाँ पे डेट भरेंगे। आज का डेट है 21/8/2021 और यहाँ पर हम लोग अकाउंट नंबर भरेंगे। यहाँ पे नेम, जिसके अकाउंट में आप पैसा डाल रहे हैं उनका नाम होगा। यहाँ पर, यहाँ पर अमन कुमार है। यहाँ टेलीफोन नंबर है, आप यहाँ पर मोबाइल नंबर भी दे सकते हैं। अमाउंट यहाँ हम सोलह हज़ार रुपये जमा कर रहे हैं तो यहाँ पे हम लिखेंगे सिक्सटीन थाउजेंड रुपये। यहाँ शब्द में आपको लिखना होगा तो यहाँ पे सोलह हज़ार रुपये है, इसको हम इंग्लिश में लिखेंगे। ये जो आप देख रहे हैं ये चेक का डिटेल भरना है। यहाँ पे हम लोग कैश जमा कर रहे हैं इसलिए यहाँ भरने की ज़रूरत नहीं है। इस तरफ आप जो कैश जमा कर रहे हैं उनमें कौन-कौन सा नोट कितना संख्या में है वो भरना है। जैसे मेरे केस में मेरे पास दो हज़ार के चार नोट हैं, पाँच सौ के दस नोट हैं, दो सौ के दस नोट हैं, सौ के दस नोट हैं और आपके केस में जितने भी नोट होंगे आप यहाँ पे लिख देंगे। चूँकि दो हज़ार के चार नोट हैं तो वो हो जाएंगे आठ हज़ार रुपये और पैसा को हम लोग ऐसे काटेंगे। पाँच सौ के दस नोट हैं तो ये हो जाएंगे पाँच हज़ार रुपये। दो सौ के दस नोट हैं तो ये हो जाएंगे दो हज़ार रुपये और सौ के दस नोट हैं तो ये हो जाएंगे एक हज़ार रुपये। और इनको हम अगर जोड़ते हैं तो ये हो जाएंगे सिक्सटीन थाउजेंड रुपीज़। अब आप यहाँ देखिएगा, जो जो डाटा आपको यहाँ भरना था सेम डाटा आपको यहाँ भरना है। तो जो यहाँ पे भरे होंगे आप उसी को यहाँ पे कॉपी कर देंगे और एक दो बदलाव है जो आपको हम बताते हैं। ब्रांच यहाँ पर मेरे केस में बाजार ब्रांच है। डेट हो रहा है इक्कीस आठ दो हज़ार इक्कीस। अकाउंट नंबर है, जिसका ये अकाउंट नंबर है उसका यहाँ पे नाम डालना होगा। तो यहाँ पे नाम है अमन कुमार। यहाँ पर टेलीफोन नंबर या मोबाइल नंबर, इसमें कोई ज़रूरी नहीं कि आपके अकाउंट से जो नंबर जुड़ा हुआ है वही मोबाइल नंबर यहाँ पे देना होगा। यहाँ पे कोई भी एक्टिव मोबाइल नंबर देना होगा जिससे ये पैसा अगर जमा होने में कोई समस्या आती है तो बैंक आपसे संपर्क स्थापित कर सके। तो यहाँ पे हम एक मोबाइल नंबर दे देते हैं। Email ID, email ID necessary नहीं है, आप चाहें तो दें चाहें तो नहीं दें, हम यहाँ पे नहीं देंगे। रुपीज़ इनवर्ट यहाँ शब्दों में आपको लिखना होगा। सिक्सटीन थाउजेंड हम जमा कर रहे हैं, आपके केस में जितना होगा आप लिखेंगे। ये वही वाला भाग है जो चेक के लिए भरा जाता है, तो चूँकि हमको चेक नहीं दे रहे हैं, हम कैश दे रहे हैं, तो इस भाग को हम नहीं भरेंगे। फिर आप देखेंगे यहाँ पे कुछ है, इसको आपको नहीं भरना है, ये मुहर है जो बैंक कर्मी लगाएंगे। यहाँ पर है सिग्नेचर ऑफ डिपॉजिटर, जो जमा कर रहा है उसका यहाँ पे साइन चाहिए। इसमें बहुत को कन्फ्यूज़न होता है, तो यहाँ अकाउंट जिनके नाम से है उनका साइन नहीं चाहिए, जो कैश काउंटर पे गया है कैश को जमा करने के लिए उस अकाउंट में उसका साइन होगा। इस स्लिप को हमने भर दिया और इसके साथ सिक्सटीन थाउजेंड कैश आप कैश काउंटर में देंगे। जो कैशियर होगा वो इस वाले भाग में, ये वाला भाग आपको फाड़ के और इस पे मुहर लगा के सिग्नेचर करके आपको रिटर्न, रिटर्न कर देगा और ये भाग को कैशियर अपने पास रख लेगा और आपके अकाउंट में कैश पेमेंट हो जाएगा।